श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। स्वागत है आपका हमारे चैनल Sanatan Dharm Ka Sansar पर। दोस्तों, आप सभी लोग जानते हैं कि 24 जुलाई 2024 को है सावन महीने की चतुर्थी तिथि, मतलब कि संकष्टी चतुर्थी। और हम आप लोगों को बता दें कि सावन महीने की जो चतुर्थी तिथि होती है ये विशेष रूप से धन प्राप्ति के लिए होती है। इस चतुर्थी के दिन आप भगवान को प्रसन्न करके अपने घर में जो भी धन से जुड़ी हुई समस्या चल रही होती है उनसे छुटकारा पा सकते हैं। ये आपके घर में अगर किसी भी प्रकार की पैसों से जुड़ी हुई समस्या होती है, पैसा नहीं आता है, पैसा किसी कारणवश आपके रुकता नहीं है, तो ये सारी जो समस्या है जो कि धन से जुड़ी हुई है, भाई इन सारी समस्याओं का आप समाधान इस उपाय को करने से ले सकते हैं, जो कि उपाय आप लोगों को सिर्फ सावन महीने की चतुर्थी के दिन करना होता है। तो आखिर ये सावन महीने की चतुर्थी के दिन मतलब कि 24 जुलाई 2024 के दिन आप लोगों को कौन सा उपाय करना है, जिस उपाय को करने के बाद दोस्तों आपके घर में पैसा ही पैसा बरसेगा, आपको कभी भी पैसों की समस्या देखनी नहीं पड़ेगी। तो उसके लिए दोस्तों आप लोगों को ये उपाय पूरा समझना पड़ेगा और ये वीडियो भी पूरा अच्छे से देखना पड़ेगा। तो सबसे पहली चीज दोस्तों, आप लोगों को जो इस सावन महीने की चतुर्थी तिथि के दिन जो सबसे बड़ा उपाय करना है, धन प्राप्ति के लिए, अपने घर में सुख और शांति के लिए करना है, वो करना है दोस्तों नौ शमीपत्र वाला उपाय। दोस्तों नौ शमीपत्र वाला उपाय अभी वाला उपाय नहीं है, बहुत पहले का उपाय है जो कि पंडित जी ने बताया हुआ है और इस उपाय को बहुत सारे लोगों ने किया भी हुआ है। पर दोस्तों जब सावन महीने की चतुर्थी आती है तो इसका बहुत ही बड़ा और विशेष महत्व होता है। सावन महीने के हर एक दिन का बहुत बड़ा विशेष महत्व होता है, पर जब सावन महीने की चतुर्थी आती है तो भाई और जो चतुर्थी होती है अलग महत्व होता है, पर जब सावन महीने की चतुर्थी आती है तो इसका बहुत ही बड़ा और विशेष महत्व होता है। इस दिन भगवान हमसे बहुत ही जल्दी और आसानी से प्रसन्न होते हैं। तो दोस्तों इस दिन आप लोगों को आखिर नौ शमीपत्र वाला उपाय कैसे करना है, किसको करना है, कहां पर करना है और इसकी विधि क्या है करने की, ये सारी जानकारी हम आप लोगों को इस वीडियो में देते हैं। तो सबसे पहली चीज दोस्तों हम लोग जान लेते हैं कि आखिर जो नौ शमीपत्र वाला उपाय है ये घर में से किस सदस्य को करना है। तो देखिए, सबसे पहली चीज जो भी बड़े और विशेष उपाय होते हैं ये घर के जो और मुख्य सदस्य होते हैं वही करते हैं, है ना। पर ये जो नवशमी पत्र वाला उपाय है ये घर की जो बड़ी माताएं बहनें होंगी, उन माताओं बहनों में से कोई भी एक माता बहन इस वाले उपाय को करेगी। घर के सभी सदस्यों को इस उपाय को करने की जरूरत नहीं है। इस बात का ध्यान रखना, अगर किसी कारणवश घर में माताएं बहनें उपस्थित ना हो तो फिर घर का कोई बड़ा पुरुष भी इस वाले उपाय को कर सकता है, जो मुख्य सदस्य हो वो भी फिर इस वाले उपाय को कर सकता है। कोई भी दिक्कत वाली यहां पर बात नहीं है। उसके बाद में दोस्तों ये नवशमी पत्र वाला उपाय आपको करना कहां पर है।
तो ये वाला जो उपाय है ये आपको शिवजी के मंदिर में जाकर ही करना है। उसके बाद में दोस्तों जो अगला प्रश्न आता है कि ये नौ शमीपत्र वाला उपाय हमें किस समय करना है, सुबह के समय करना है कि शाम के समय करना है? तो देखिए हम आप लोगों को यहां पर बता दें कि ये वाला जो उपाय है ये विशेष रूप से सावन महीने की चतुर्थी के दिन सुबह के समय आप लोगों को करना है। पर अगर किसी कारणवश आप इस उपाय को सुबह ना कर पाओ तो फिर दोस्तों आप लोग इस उपाय को शाम के समय प्रदोष काल में भी कर सकते हो, ठीक है। पर ये वाला जो उपाय है ये सिर्फ और सिर्फ सावन महीने की चतुर्थी के दिन मतलब कि 24 जुलाई 2024 के दिन ही आप लोगों को करना है। अब दोस्तों जो सबसे जरूरी चीज आती है इस उपाय को करने में वो ये आती है कि आखिर इस उपाय को करने में हमें सबसे जरूरी चीज है वो किस चीज की आवश्यकता यहां पर पड़ने वाली है। तो आप लोग उपाय के नाम में ही समझ रहे होंगे कि इस उपाय में हमें किस चीज की आवश्यकता पड़ेगी, नौ शमीपत्र की, क्योंकि उपाय के नाम में ही है नव शमीपत्र वाला उपाय। नव शमीपत्र वाले उपाय को आपको कब करना है ये हमने आपको बता ही दिया है। जब आपके घर में धन से जुड़ी हुई समस्या हो हो या आपके घर में रोग और बीमारी हो या आपकी कोई विशेष मनोकामना हो, उसके लिए आप लोग अपना ये जो नौ शमीपत्र वाला उपाय है ये कर सकते हैं। अब भाई जो नौ शमीपत्र वाला उपाय है इस उपाय में सबसे पहले आप लोगों को नौ शमीपत्र लेकर आने पड़ेंगे। देखो हम आपको एक बात और बता दें कि सावन के महीने में जब चतुर्थी आती है और इस चतुर्थी के दिन जब शिवलिंग पर शमीपत्र चढ़ता है जिस भी व्यक्ति के द्वारा, तो भाई उस व्यक्ति का भाग्य अपने आप धीरे धीरे करके चमकना शुरू हो जाता है। भले ही आप फिर भगवान से अपनी मनोकामना बोलो या ना बोलो, क्योंकि सावन के अगर आप भगवान से कुछ नहीं भी बोलते हो, मात्र भगवान को प्रसन्न कर देते हो, तो वो आपको इतना कुछ प्रदान करते हैं जिसकी आपने कभी कल्पना भी नहीं करी हुई होती है। तो सबसे पहले चीज दोस्तों नौ शमी पत्र आप लोगों को लेकर आने पड़ेंगे। बहुत सारे लोग शमी पत्र को पहचानने में गलती कर देते हैं, इसलिए दोस्तों शमी पत्र आप लोग अच्छे से जांच पड़ताल करके ही लाइएगा, नहीं तो फिर उपाय काम नहीं करेगा। तो कितने शमी पत्र लेकर आना है? पूरे नौ शमी पत्र आप लोगों को लेकर आना है, जिसमें छोटी छोटी पत्तियां होती हैं वही शमी पत्र होता है। तो नौ शमी पत्र आप लोगों को सबसे पहले उपाय के लिए आपको तैयार करके उसके बाद में दोस्तों जो दूसरी चीज है वो है दोस्तों इस उपाय में जो हमें उपयोग में लेना है वो है दोस्तों एक गोल बाती का शुद्ध देसी गाय का घी का दीपक है ना क्या, एक गोल बाती का शुद्ध देसी गाय का घी का दीपक। अभी जो दीपक है ये आप मिट्टी का भी ले सकते हो, आटे का भी ले सकते हो, ठीक है। मिट्टी का लोगे तो नया लेना पड़ेगा, अन्यथा आप लोग आटे का भी दीपक लोगे तो भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आप उपाय कर सकते हो, है ना। अब दोस्तों करना क्या है, देखो, घर का जो भी सदस्य इस वाले उपाय को कर रहा हूं उसे शुद्धता का विशेष रूप से ध्यान रखना है। आप सुबह उपाय कर रहे हो तो भाई सुबह जितना जल्दी हो सकता है उतना को करने की कोशिश करना, क्योंकि सावन के महीने में ब्रह्मा मुहूर्त से अच्छा और कोई समय नहीं होता है। ब्रह्मा मुहूर्त के बाद जितना जल्दी हो सकता है भाई आप उतना जल्दी कोई भी अनुष्ठान, कोई भी उपाय करने की कोशिश करें तो वो ज्यादा बेहतर आप लोगों को यहाँ पर फल लाकर देगा। बाकी दस ग्यारह बारह बजे तक कभी भी आप लोग अपना ये वाला जो उपाय है सावन महीने की चतुर्थी के दिन कर सकते हो, ठीक है। नौ शमीपत्र वाला उपाय तो आप लोगों को समझ आ गया। सबसे पहले इस उपाय में आप लोगों को नवशमी पत्र लेकर आने पड़ेंगे। एक घी का दीपक आपको तैयार करना पड़ेगा, शुद्ध देसी गाय के घी का। उसके बाद में दोस्तों बस यही दो चीजें हैं आप लोगों को उपाय में तैयार करके रखनी पड़ेगी। अब आप सुबह सुबह जो है शुद्ध होकर स्नान करके अपने साथ में जो सामग्री है उपाय की ये अपने साथ में रखकर निकल जाए। पर दोस्तों इसके साथ में हम आपको एक और चीज बता दें, सिर्फ उपाय की सामग्री लेकर सावन महीने की चतुर्थी के दिन भगवान शिवजी के मंदिर मत पहुंच जाना, ठीक है। अपने फायदे के लिए कभी शिवजी के मंदिर मत जाना, ऐसे भाव से जाना कि आप उनको प्रसन्न करने के लिए जा रहे हो। तो कम से कम अपने साथ में एक लोटा या दो लोटा जल जरूर लेकर जाना, क्योंकि सावन के महीने में हम सभी लोग एक की जगह दो लोटा जल लेकर जाते हैं। अपने घर से एक रखकर है ना तो भाई दो पात्रों का जो जल है वो आप लोगों को लेकर जाना है, वो भी इस उपाय को करने से पहले, क्योंकि आप लोगों को जल चढ़ाना है। और इसके साथ में जो भी आपकी पूजन सामग्री है वो भी लेकर जा सकते हो, पर उपाय की जो सामग्री है वो अलग से रखकर लेकर जाना है, ठीक है। जैसे ही आप लोग शिवजी के मंदिर पहुंचते हो तो सबसे पहले जाकर भगवान के दर्शन करके शिवलिंग के पास में आ जाना है और अपना जो दो पात्रों का जल है या दो लोटों को जल है उसे शिवलिंग के ऊपर आपको चढ़ाना है। शिवलिंग के ऊपर जब आप दो पात्रों को जल चढ़ाओगे तो आमने सामने करके ही चढ़ाओगे, मतलब दोनों पात्रों को शिवलिंग के ऊपर आमने सामने करके ही जो है धारा से एक साथ जो है आप लोगों को यहाँ पर जल चढ़ाना है। जैसे जैसे जल चढ़ता जाए वैसे वैसे आपको श्री भगवान शिव जी के किसी भी एक मंत्र का भी जाप करते जाना है। जैसे ही जल चढ़ जाता है उसके बाद में आपकी जो भी पूजन सामग्री है उस पूजन सामग्री से भगवान शिव जी का अभिषेक या पूजन जो भी करना चाहते हैं वो सारी चीजें कर लीजिए। जैसे ही आपकी सारी पूजन अर्चना हो जाए उसके बाद में आप आप लोग अपना ये जो नौ स्वामी पत्र वाला उपाय सावन महीने की चतुर्थी का इसे कर सकते हैं, है ना। तो करना क्या है दोस्तों, आप लोग अपने सामने निकाल कर रख लीजिए अपना जोगी का दीपक है वो भी रख लीजिए और जैसे जैसे को बताते जा रहे हैं वैसे वैसे अब आप लोगों को यहाँ पर सभी चीजों का ध्यान रखना है। तो सबसे पहली चीज दोस्तों नौ शमीपत्र। अब ये जो नौ शमीपत्र हैं दोस्तों, नौ शमीपत्र में से आप लोग अपने पांच शमीपत्र अलग निकाल लो, जो चार शमीपत्र हैं वो अलग रख दो, पांच शमीपत्र आप लोग नौ शमीपत्र में से अलग निकाल लो। पांच शमीपत्र निकालने के बाद दोस्तों क्या करना है, कि इन पांच शमी पत्र को आपको भगवान शिवजी के शिवलिंग में यहां पर भी गणेश जी का स्थान होता है, इन शमी पत्र को वहां पर सम्मिलित करना है। क्योंकि हम आप लोगों को बता दें कि ये जो उपाय है ये विशेष रूप से के लिए है और भगवान शिव जी के लिए यही जो भगवान है ये आप लोगों के दुख दूर करेंगे, आपके घर से धन की जो समस्या है उसे दूर करेंगे है ना। तो हम आपको बता दें कि शिवलिंग में जो गणेश जी का स्थान होता है वो कहां पर होता है, ये बहुत सारे लोग जानते भी हैं कि जो जलाधारी होती है, जलाधारी का जो राइट हैंड साइड होता है, मतलब सीधे हाथ का जो भाग होता है जलाधारी का, वो जो है गणेश जी वाला भाग होता है, गणेश जी वाला स्थान होता है। पर जब भी आप लोगों को समझ ना आए तो वही मंदिर में किसी से पूछ लीजिएगा कि भाई इस शिवलिंग में गणेश जी का स्थान कौन सा है, तो वो आपको आराम से बता देंगे। क्योंकि ज्यादातर लोगों पता होता है कि गणेश जी का स्थान जलाधारी के राइट हैंड साइड या सीधे हाथ की तरफ यहां पर होता है। सीधे हाथ की जलाधारी के कोने की जो भी साइड होती है वो गणेश जी का ही स्थान होता है। तो क्या करना है आप लोगों को, सबसे पहले अपनी पांच शमी पत्र निकालकर अपनी पांच शमी पत्रों को एक साथ जमाकर आप लोगों को ये पांच शमी पत्र एक साथ ही भगवान गणेश जी वाले स्थान पर आपको समर्पित कर देना है। ठीक है, क्या कर देना है? भगवान गणेश जी वाले स्थान पर आपको समर्पित कर देना है। बस जो शमी पत्र की डंडी होगी वो जलाधारी की तरफ ही होनी चाहिए और पत्तियां कुंभ शिवलिंग की तरफ होना चाहिए। इस तरीके से आपको पांच शमी पत्र सबसे जो है भगवान गणेश जी वाले स्थान पर समर्पित कर देना है। उसके बाद में दोस्तों आपके पास अभी बची है चार शमी पत्र। अब इन चार शमीपत्रों में से तीन स्वामी पत्र अलग निकाल लो, एक शमीपत्र वहीं पर रखे रहने दो। तो तीन शमीपत्र जैसे ही आप लोग अलग निकाल लेते हो दोस्तों, उसके बाद में क्या करना है, ये जो तीन शमीपत्र हैं इन तीन शमी पत्रों को आप लोगों को भगवान शिवजी की शिवलिंग के ऊपर समर्पित करना है। ऊपर कैसे समर्पित करोगे भाई? जो डंडी का भाग है वो आप लोग जो है शिवलिंग के पीछे की तरफ करके जो है, और पत्तियों का भाग जो है वो जलाधारी की तरफ करके इस तरीके से आप लोगों को जो ये तीन स्वामी पत्र है ये शिवलिंग के ऊपर आपको समर्पित कर देना है। तीन स्वामी पत्र शिवलिंग के ऊपर समर्पित करने के बाद दोस्तों अब आपके पास क्या बचेगा? एक शमीपत्र और एक घी का दीपक। घी का दीपक आपको शिवलिंग के पास में नहीं जलाना है, इस बात का भी आप लोग ध्यान रखना है। तो करना क्या है, जैसे ही तीन स्वामी पत्र शिवलिंग के ऊपर चढ़ाते हैं उसके बाद में अपना एक शमी पत्र और अपना ये घी का दीपक लेकर कहां पर आ जाना, आपने जो भगवान शिवजी के मंदिर की चौखटों की वहां पर आ जाना। अभी मंदिर से बाहर नहीं निकलना है, मंदिर के अंदर ही रहना है। और मंदिर के अंदर खड़े बाहर की तरफ देखकर, मतलब मंदिर के अंदर चौखट के अंदर ही खड़े होकर आप लोगों को देखना है कि अपना उल्टा हाथ कौन सा है। मतलब आपको अंदर खड़े रहना है और मंदिर के बाहर देखना है। तो क्या देखना है?
आपका उल्टा हाथ कौन सा पड़ रहा है? तो भाई मंदिर से जब बाहर की तरफ जाओ तो आपका उस समय जो उल्टा हाथ पड़े, उस उल्टे हाथ की भगवान शिव जी की चौखट पर आपको अपना बचा हुआ जो एक शमी पत्र है उसे समर्पित करना है। सबसे पहले चीज तो उसके बाद में जो आपका एक शमीपत्र जो आपने चढ़ाया हुआ है, इस एक शमीपत्र को चढ़ाने के बाद दोस्तों क्या करना है, आपने जो अपना घी का दीपक किया हुआ है, इस घी के दीपक को अब आप लोग जला लो। ये घी का दीपक घर से जलाकर नहीं लेकर आना है, इस एक शमीपत्र को चढ़ाने के बाद ही जो है मतलब इसको जलाना है। तो एक शमीपत्र भगवान जो शिव जी है, शिवजी की जो चौखट है, चौखट के लेफ्ट हैंड साइड या उल्टे हाथ की तरफ जो चौखट होगी, उस चौखट पर एक शमीपत्र आप सबसे पहले आपको बचा हुआ समर्पित करना है। उसके बाद में अपना ये घी का दीपक जलाकर गणेश जी के मोर ध्वज या मयूर ध्वज, कोई भी एक गणेश जी का नाम लेते हुए इस दीपक को आपको वहां पर अपनी मनोकामना को करते हुए रख देना है। मनोकामना जो भी आपके धन से समस्या हो, घर में सुख शांति से जुड़ी हुई मनोकामना या कोई भी मनोकामना जिसके लिए आप लोग अपना ये वाला उपाय कर रहे हो, इस दीपक को रखते समय अपनी वह मनोकामना भगवान से जरूर बोल देना। जैसे ही आप लोग यह शमीपत्र और दीपक जला देते हो, भगवान से मनोकामना कर देते हो, भगवान गणेश जी के गणेश जी का नाम लेते हुए अपनी मनोकामना बोल देते हो, उसके बाद में शिवलिंग के पास में आकर दोस्तों दो मिनट श्री शिवाय नमस्तुभ्यम आप लोग जाप कर लेना या कोई भी एक मंत्र का जाप कर लेना जो भगवान शिव जी को प्रसन्न हो। और उसके बाद में दोस्तों भगवान को धोख देकर वहां से उठ जाना, ये वाला उपाय यहां पर पूरा हो जाता है। अब आप लोगों ने देखा कि उपाय बहुत आसान है, पर जो उपाय में छोटी छोटी चीजें होती है वो बहुत ज्यादा जरूरी है। अगर आप इन छोटी छोटी चीजों पर ध्यान नहीं दोगे तो फिर आपको उपाय सही तरीके से काम नहीं करता है। इसलिए दोस्तों आप लोगों को सबसे पहले उपाय अच्छे से सुनना है, उसके बाद ही करना है। ये नौ वाला उपाय हम हर रोज नहीं करते, ये विशेष स्थितियों पर ही किया जाता है। विशेष रूप से सावन महीने की चतुर्थी इस बार पड़ रही है 24 जुलाई को। इस दिन आप लोगों को ये वाला उपाय करना है, अपने घर में भगवान शिव जी का आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए और अपने ऊपर भगवान शिव जी का आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए। इस उपाय को करने के बाद आपको बहुत सारे फलों प्राप्ति हो जाएगी। भगवान की कृपा जो है आपके घर परिवार पर हो जाएगी। उपाय को करते समय कोई भी गलती नहीं करनी है। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को एक लाइक जरूर करें और कमेंट बॉक्स में लिखें हर हर महादेव। बाकी दोस्तों अगर इस उपाय को करने में आपको कोई भी दिक्कत, समस्या, परेशानी आती है तो उसे आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव।